तो फ्रेंड, आज शेयर करूंगी आपके साथ गेहूं के आटे से और कच्चे केले से नाश्ता, जो खाने में टेस्टी, बनाने में आसान है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है। तो नाश्ता बनाने के लिए इसमें डालेंगे दो कप गेहूं के आटा। अब इसमें डाल देंगे आधा चप अजवाइन, थोड़ा सा इसमें डाल देंगे नमक। नमक से भी चटपटा बनता है नाश्ता। और इसमें डाल देंगे एक चम्मच रिफाइन। आप इस जगह पर घी ले सकते हैं। इसको हाथों से पहले फेंट लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको गूंथ कर तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका कितना नरम डो तैयार कर दिए हैं। इसको साइड में रख देते हैं। आटा को साइड में रख दिए। अब लिए हैं कांच केला। देखिए चार केला, इसका छिलका उतार कर और इसको उबाल लिए हैं। अब इसको क्या करेंगे, चम्मच के माध्यम से इसको मैश कर लेंगे इस तरह। अब लेंगे एक छोटा बॉल, इसमें डाल देंगे। तो एक बाउल में इसको पलट लिया। तो फ्रेंड वीडियो लास्ट तक देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। आप बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि इसी तरह नए नए वीडियो अपलोड आपको मिलती रहेगी। तो देखिए अब इसमें डालेंगे एक बारीक कटा प्याज। अगर आपको पसंद हो तो डाल सकते हैं, नहीं तो बिना प्याज के भी आप बना सकते हैं। थोड़ा सा हरा काटा हुआ हरी मिर्च इसमें थोड़ा सा डाल देंगे, काटा हुआ पालक। आप इस जगह पर धनिया ले सकते हैं। अब इसमें थोड़ा थोड़ा मसाला ऐड करेंगे। एक चुटकी में हल्दी पाउडर डाल रहे हैं, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और एक चौथाई चम्मच मीट मसाला। आप इस जगह पर चाट मसाला डाल सकते हैं। एक चौथाई चम्मच मिर्चा पाउडर। अब इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। इस सभी चीज़ों का इसमें फेंट लेंगे, बढ़िया से इसको फेंट लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड, इसको फेंट कर रेडी कर लिए हैं। अब इसे साइड में रखते हैं और दूसरा तैयार करते हैं। अब गूंथे हुए आटा को अब लोई तोड़े, इसको दो भाग में तोड़ लेंगे और इसका गोल गोल लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरह दो लोई बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब इसको साइड में रखेंगे, ये गो उठाएंगे, थोड़ा सा इस पर परथन लगाएंगे और इसको जैसे रोटी बनाते हैं उसी तरह इसको बेल कर तैयार कर लेंगे। अब एक लोई उठाएंगे, थोड़ा सा परथन लगाएंगे और इसको जैसे रोटी बेलते हैं उस तरह इसको बेल कर रेडी कर लेंगे। तो आप देख लीजिए इतना पतला बेल कर इसको रेडी कर लें। तो लीजिए फ्रेंड, दो लोई बेल कर देखिए दोनों एक तरह इसको बेल कर रेडी कर लिए। अब इसे भी एक साइड में रखेंगे, एक लोई को उठाएंगे। जो मसाला बनाया था उस मसाला को इस पर लगा लेंगे, हाथों से इसको चिपका लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड, इसको बहुत बढ़िया से इसको लगा लिए। अब इस तरह उठाएंगे और इसको रोल बना लेंगे।
देखिए एक बार मुड़ेंगे और इस पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे, फिर एक बार मुड़ेंगे, थोड़ा रिफाइन लगाएंगे। रिफाइन लगाने से नाश्ता में परत बन जाएगा और करारी भी बनेगा। देखिए देखिए रोल बना लिया है। अब इसको थोड़ा सा किनारे के तरह इसको थोड़ा सा दबा लेंगे इस तरह। देखिए दबा लिया है। दूसरा लोई को उसी तरह तैयार करेंगे। तो फ्रेंड दोनों लोई को देखिए बनाकर रेडी कर ली है। अब इसको चाकू के माध्यम से इसे आराम से कट कर लेंगे। आप छोटा या बड़ा बना सकते हैं। दोनों रोल को काट कर रेडी कर लिए। अब इसको साइड में रखते हैं। अब लेंगे छोटा एक कटोरा, इसमें डालेंगे चार चम्मच गेहूं का आटा, एक चम्मच इसमें डालेंगे तिल, थोड़ा सा बारीक कटा पालक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब इसमें पानी डालकर थोड़ा थोड़ा इसका पतला घोल बनाकर तैयार करेंगे। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं इसका पतला घोल तैयार कर लिया है। देखिए इतना ही हमें चाहिए। रिफाइन में डालकर इसको फ्राई कर लेंगे। अब इधर रिफाइन गर्म हो चुका है। अब इसी में सभी नाश्तों को डाल देंगे। अब इसको मीडियम आंच पर इसको फ्राई करेंगे। तेज आंच पर फ्राई करेंगे तो कांचा रह जाएगा अंदर। तो फ्रेंड फ्राई हो चुका है। अब इसको निकाल लेंगे। इसी तरह दूसरा भी फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए हमारा तैयार है नाश्ता। तो फ्रेंड आपके बच्चे कच्चा केला नहीं खाते होंगे तो इस तरह का नाश्ता बना के खिलाइएगा, ज़रूर खाएंगे। आ इस नाश्ता को आप टिफिन या लंच बॉक्स में आप बना के दे सकते हैं आराम से। जब भी चटपटा खाने का मन हो तो इस तरह के आप नाश्ता बना के खा सकते हैं। तो फ्रेंड आज के वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।